आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Which feature differentiates a tadpole from an adult? तो नीचे कुछ फीचर्स दिए हुए हैं और हमें बताना है कि tadpole और एडल्ट frog में इनमें से क्या डिफरेंशिएशन है, यानी डिफरेंस क्या है। तो उससे पहले हम डिफाइन करेंगे मेटामॉर्फोसिस को, because ये जो tadpole से एडल्ट बनने का प्रोसेस है ये होता है मेटामॉर्फोसिस से। यहाँ पे मॉर्फ वर्ड का मतलब है अपीयरेंस, अपीयरेंस चेंज होती है। तो ये है क्या? It is an biological process, biological process by which an animal physically develops, यानी कि एक ऐसा प्रोसेस है, बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें एनिमल फिजिकली अपनी अपीयरेंस को डेवलप करता है, और ये प्रोसेस सिर्फ एनिमल्स में ही होता है। एग्जाम्पल के तौर पे frog, जिसकी बात हमने इस क्वेश्चन में करनी है, और दूसरा है बटरफ्लाई। बटरफ्लाई में भी ये मोस्ट कॉमन फिनोमिना है। अगर हम इस प्रोसेस को डिटेल में समझे तो हमें पता होनी चाहिए life cycle of frog. So हम समझेंगे frog की लाइफ साइकिल। Frog की लाइफ साइकिल में सबसे पहली चीज़ है एग। एग frog के प्रेजेंट होते हैं वाटर के अंदर, और एग को फर्टिलाइज करके एक डेवलप फॉर्म मिलती है जिसको हम कहते हैं tadpole. Tadpole जो है frog की लार्वल स्टेज है और इसके अंदर आईज प्रेजेंट होती है, frog के पास स्किन प्रेजेंट होती है, और क्योंकि frog अभी भी वाटर में ही है तो इसको रेस्पिरेशन के लिए गिल्स की भी ज़रूरत पड़ती है। Then tadpole convert हो जाता है आपके यंग frog के अंदर, यानी कि अभी frog बना ही है बट वो अभी मैच्योर नहीं होता। दोनों में ये फ़र्क है कि इसमें लिम्स आ जाते हैं, यहाँ पे सिर्फ टेल होती है स्विमिंग के लिए। Now young frog जो है एडल्ट बन जाता है और एडल्ट frog के पास भी ये लिम्स परसिस्ट करते हैं और एडल्ट frog बाद में एग्स रिलीज करता है और फिर फर्टिलाइजेशन, then ये साइकिल रिपीट होती है। तो यानी कि tadpole और frog में एक ही फ़र्क है, वो है प्रेजेंस ऑफ लिम्स में। सो जो करेक्ट आंसर है वो है प्रेजेंस ऑफ लिम्स। बाकी सारे ऑप्शंस इनकरेक्ट हो गए।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।